जो जिम्मेदार ही हैं उसको समा लेना और जो उनके बेहन जो रेखा मोदी जो सुजन गोटाला किया जाँ छापे मड़ें तो उनकी सरकार इसलिए बच रहे हो और जिस दिन ये लोग सत्ता में नहीं रहेंगा अगर दूद का दूर और निश्पक्ष करकर जाँ छो तो इनक अब तो यही सुने थे ना कि गंगाजी में डूपकी लगाईगा तो पवित्र हो जाएगा अब तो भाजपा में चले जाएगा तो पवित्र हो जाएगा ये स्तिती बनी हुई हैं तो ये लोग जितने लोग हैं देश में महंगाई हैं नौजवान बेरोजगार हैं लोग हैं अब तो बताओ कि विदेश का प्रधान मंत्री जो रहा है पूरू प्रधान मंत्री वो बोलता कि गोटाला किया है भारत के लोगों ने नरेंदर मोदी ने रिलाइंस का नाम सजेस्ट किया कोई जाच होती है अमिद शाह का बेटा 80,000 से 80 करोर कमा लेता कोई जाच ह बिजेपी में तो जाच ही नहीं होना है आप बीजेपी पार्टी में चले जाएं आज लालू जी को यही तो सजा मिल रहे हैं अगर लालू जी बीजेपी में चले गया तो तो राजा हरीचंद्र के नाम से नावासत है बिहार में जितना पुलीस के पास AK-47 नहीं होगा उतना अपराधियों के हाथ में AK-47 है दिन दाहारे जन प्रतनिदियों की अधिकारियों की घर में घुसकटके मौते कर देना ग्यांग रेप हो रहा है बच्चियों के साथ असरकार जो है सरकार के उपमुक्मंति जो प्रेस कॉन्फिर्स कर रहे हैं जिनको हम नाम दिया अफुआ मिया अफुआ फिलाते हैं अपने कारुबार के बारे में नहीं बताते हैं अपने भाई रिष्टेदार जारके मोदी के नाम पर जो कारोबार इन्हों ना खड़ा किया है कहां का पैसा है और दूसरी बात ये लोग तो गिरगिरा रहे थे ना अपरादियों से कि पित्रपक्ष के समय छोड़ दीजे अब बाकी ताइम अपराद कीजे यह मतलब कि सरकार छूट दे रही है अपरादियों के कि कुछ समय के लिए अपराद मत कीजे उसके बाद आप जो करना है कीजे तो ऐसा उपमुक मंत्री चाहिए या रौब से सरकार चलती है शाषन प्रशाषन तो रौब से चलेगा अपरादियों को तो घसीट के लाना चाहिए करी सी करी सजा दिलाने चाहिए यहां तो जो और रहे हैं कि अपरादी जो है आप अपराद मत कीजे यानि इनका अगडबंदने अपरादियों से